नमस्कार दोस्तों, GS VAANI में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पे बिहार pcs के लिए जो 23 जनवरी को परीक्षा होने वाली है उसके लिए बहुविकल्पी प्रश्नों की एक श्रृंखला मैंने प्रारंभ की थी। तो यहाँ पर अभी तक हमने देखा तुर्की शासन के बारे में, उसके बाद अफ-, जो है तुगलक शासन के बारे में, वहाँ पे जो बिहार में स्थापित हुए। अब देख रहे हैं अफगान शासन के बारे में। अफगान शासन से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं यहाँ पे उन सारे प्रश्नों का संकलन मिलेगा आपको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिहार में अफगान सत्ता के आरंभिक उत्कर्ष में निर्णायक देन थी, किसकी थी? नुहानी कबीले की थी। सिकंदर लोदी ने चौदह सौ पंचानवे से छियानवे में किसे बिहार का प्रभारी नियुक्त किया था? तो वह किसे नियुक्त किया गया था? दरिया खां नुहानी को। बिहार में नुहानी राज्य का संस्थापक कौन था? नुहानी राज्य का संस्थापक मोहम्मद शाह नुहानी था। डिटेल दिया गया है, आप इसे पढ़ सकते हैं। मोहम्मद लोदी को विस्थापित कर बाबर ने किसे बिहार का प्रशासक नियुक्त किया था? जलाल खां को नियुक्त किया था। आगे है सूर साम्राज्य की बात करते हैं। शेरशाह सूरी के जो, जो है संस्थापक माना जाता है, इसका वस्तुतः नाम जो था वो फरीद खां था। बाद में इसे शेरशाह की उपाधि, शेर खां की उपाधि दी गई थी। तो सूरवंश की स्थापना किसने की थी? शेरशाह ने की थी। शेरशाह को शेर खां की उपाधि किसने दी थी? मोहम्मद नुहानी दी थी। शेर खां के पिता हसन खां जागीरदार थे। कहाँ के जागीरदार थे? सासाराम के जागीरदार थे। शेर खां बिहार के किस शासक का संरक्षक नियुक्त हुआ था? तो वह जलाल खां का नियुक्त हुआ था। बिहार में शेरशाह का राजनीतिक वर्चस्व किस युद्ध में उसकी विजय के साथ स्थापित हुआ? तो किसके साथ हुआ था ये? सूरजगढ़ के युद्ध के साथ। शेरशाह ने किस युद्ध में हुमायूं को पराजित किया? किस युद्ध में पराजित किया? चौ-, ये चौसा के युद्ध में भी पराजित किया और बिलग्राम या कन्नौज के युद्ध में, दोनों में पराजित किया। और फिर उसके बाद यहाँ से जो है हुमायूं भाग जाता है ईरान की तरफ, जो फिर काफ़ी लंबे समय के बाद वापस रिटर्न होता है। शेरशाह द्वारा पटना के नवनिर्माण का वर्णन किस रचना में मिलती है? तो यह तारीख़ दाऊदी में मिलती है। तारीख़ दाऊदी में शेरशाह द्वारा पटना के नवनिर्माण की रचना, अ, कथा मिलती है, बात मिलती है। शेरशाह द्वारा अफगान राज्य की पुनर्स्थापना किस युद्ध के उपरांत हुई थी? कन्नौज या बिलग्राम युद्ध के बाद। शेरशाह का प्रशासनिक प्रयोगशाला था, ये कहाँ था? सहसराम में था। बिहार का अंतिम शासक कौन था? बिहार का अंतिम शासक दाऊद खां करारानी था। शेरशाह का मकबरा कहाँ पे स्थित है? सहसराम में स्थित है शेरशाह का मकबरा। शेरशाह द्वारा पटना का दुर्ग और पटना को राजधानी बनाने की चर्चा कहाँ पे मिलती है? तारीख़ दाऊदी की रचना में मिलती है, जो अब्दुल्लाह ने इसकी रचना की थी। शेरशाह द्वारा कौन सा कार्य किया गया था निम्न में से? तो उपरोक्त सभी उसने किया था। जब्ती प्रणाली भी चलाई थी। जब्ती प्रणाली क्या होती थी? जब्ती प्रणाली ऐसी होती थी जो पैमाइश के आधार पर, मतलब नाप जोख के आधार पर लगान का निर्धारण होता था। भूमि का नाप जोख होता था, उसके आधार पर लगान का निर्धारण होता। पूर्णतः वैज्ञानिक पद्धति थी उस समय के लगभग। दूसरा, सिकंदरी गज या सन की डंडी का प्रयोग किया था भूमि को नापने के लिए और रुपया का प्रचलन किया था इसने। बिहार राज्य में स्थित सासाराम, रोहतास आधुनिक जिला जो है, कि किला का निर्माण करवाया था, किसने करवाया था? शेरशाह ने करवाया था।
निम्न में से कौन सा कार्य शेरशाह द्वारा नहीं किए गए थे? कौन सा कार्य नहीं किया गया था? देश की भूमि का सर्वेक्षण शेरशाह द्वारा किया गया था। ग्रंट टंक रोड सड़क आजम का निर्माण किया गया था शेरशाह के द्वारा। इबादत खाना का निर्माण ये नहीं किया गया था। किसानों को पट्टा देने और कबूली प्रथा के आरंभ किया गया था। तो यहाँ ऑप्शन सी सही है, इसके द्वारा नहीं किया गया था। मध्यकाल में पटना का नवनिर्माण कराया गया था। हाँ, यहाँ आप कमेंट करके बता सकते हैं इबादत खाना का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था। मध्यकाल में पटना का नवनिर्माण करवाया था, किसने करवाया था? शेरशाह ने करवाया था। सहसराम किसके मकबरे के लिए प्रसिद्ध है? तो वहाँ पे शेरशाह सूरी का भी मकबरा है, हसन खान सूर का भी मकबरा है, इस्लाम शाह का भी मकबरा है। शेरशाह के मकबरा के संबंध में क्या सही है? निम्न में से कौन सा ऑप्शन सही है शेरशाह के मकबरा के संबंध में? उपरोक्त सभी, मतलब यहाँ पे यह झील के मध्य स्थित अष्टकोणी है, यह मकबरा चौकोरे चबूतरे पर बना है, चारों ओर सीढ़ियाँ हैं, इसकी छत एक भव्य गुंबद में बना हुआ है, बिल्कुल सही है। और यह अपने क्रम का अंतिम मकबरा था। इस क्रम के मकबरे बने होते, लगभग छः मकबरे बनाए गए थे ऐसे, जो ये अंतिम था। पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया गया था, कहाँ किसने बनाया था? शेरशाह ने बनाया था। सूफी संत शेख वड़न किस अफगान शासक के समकालीन थे? तो वो शेर शाह के भी समकालीन थे, शेर शाह के समय थे और इस्लाम शाह के समय भी थे। ठीक, अष्टकोणी मकबरों की श्रृंखला में अंतिम मकबरा किसका है? तो इस्लाम शाह का मकबरा अंतिम मकबरा था अष्टकोणी में। शेर शाह के अधीन बिहार में कितनी सरकारें आ, सरकारें प्रमंडल थी? तो ये सात थी। शेर शाह द्वारा पटना किले और नगर को बनाने कितना व्यय किया गया था? पाँच लाख व्यय किया गया था। अब देखते हैं मुगल कालीन बिहार। 1526 में भारत में मुगलों का जो है आगमन होता है, मुगल आते हैं और उनका सामना पहला होता है इब्राहिम लोदी के साथ और पानीपत का प्रथम युद्ध होता है। उसके बाद इब्राहिम लोदी वहाँ पे हार जाता है। इब्राहिम लोदी के हारने के बाद जो है भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना की जाती है। बाबर क्रमशः छोटे छोटे सारे राज्यों को, बड़े राज्यों को जीतना शुरू कर देता है। कुल मिला के दिल्ली पर बाबर का जो है सत्ता स्थापित हो जाती है। उसके बाद धीरे धीरे लगभग पूरे भारत में आप देख सकते हैं आगे। मुगल शासक बाबर ने किसे पराजित कर बिहार प्रांत पर नियंत्रण किया था? तो किसे पराजित किया था? महमूद लोदी को। महमूद लोदी को पराजित किया था और महमूद लोदी जो था इब्राहिम लोदी का चाचा था, ठीक है। और इसने कहीं न कहीं जो है ऐसा भी जिक्र मिलता है कि इसने बाबर को आक्रमण करने के लिए निमंत्रण दिया था, इसने और राणा सांगा ने, दोनों ने। बाद में बाबर ने दोनों को जो है पराजित किया। अकबर ने अगस्त पंद्रह में पटना बिहार में किसे पराजित किया था? दाऊद खां को। अकबर ने पटना युद्ध के बाद बिहार में किसे दाऊद खां से निपटने के लिए छोड़ा के लिए छोड़कर लौट गया? तो किसे? ये मुनीम खां को। 1580 में बिहार का सूबेदार किसे बनाया गया था? ये खान ए खान खान ए आजम मिर्जा अजीज कोका, इनको बनाया गया था। किस मुगल शासक के समय बिहार पठानों एवं मुगलों के बीच लड़ाई का केंद्र रहा है? तो कौन रहा? अकबर के समय में। अकबर के समय में कहाँ के उज्जैनी राजा दलपत शाही में विद्रोह किया गया था? तो हाँ, जगदीशपुर में। जगदीशपुर के विद्रोह का दमन करने के लिए शाहबाज खां को भेजा गया था। जगदीशपुर से आगे भी आधुनिक जब औरंग यहाँ पे अंग्रेजों का जो है कब्जा हो जाता है तो जगदीशपुर से एक और विद्रोही नेता उत्पन्न होते हैं और काफ़ी प्रसिद्ध रहते हैं। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कौन से ऐसे नेता हैं जो जगदीशपुर से थे, जो विद्रोह में काफ़ी सक्रिय थे। बिहार को सर्वप्रथम अपने साम्राज्य में मिलाने वाला मुगल शासक कौन था? अकबर था।
बिहार को मुगल साम्राज्य के प्रांत का दर्जा दिया गया था। किसने दिया था? 1580 में दिया गया था। किस मुगल शासक ने मनेर की बड़ी दरगाह का भ्रमण दर्शन किया था? बाबर ने किया था। किस मुगल शासक ने मनेर में बंगाल के सुल्तान से भेंट की थी? तो हुमायूं ने की थी। पटना की विजय में किस मुगल शासक ने भाग लिया था? अकबर ने। चूँकि वहाँ पे अकबर को जाना पड़ा था, छोटी मोटी जो उसके सेनापति थे तो वो सब नहीं हरा पा रहे थे, तो फाइनली अकबर को वहाँ अभियान पे जाना पड़ा। किस मुगल राजकुमार ने अपने विद्रोह के क्रम में बिहार में शरण ली थी? तो किसने लिया था? शाहजहां ने लिया था। मुगलकालीन बिहार में कितनी सरकारी प्रमंडल थे? तो उस समय सात थे। अकबरकालीन बिहार के सूबेदारों में सबसे प्रसिद्ध कौन था? ये राजा मानसिंह थे। बिहार के किस मुगल सूबेदार ने रोहतास को अपनी राजधानी बनाया था? राजा मानसिंह ने बनाया था। किस मुगल शासक के समय बिहार में सर्वाधिक विद्रोह हुए थे? अकबर के समय में। बिहार में मुगलकालीन इमारतों में सबसे पुरानी या पुराना इमारत कौन सा है? हाजीपुर की जामा मस्जिद है। राजकुमार अजीम द्वारा अजीमाबाद को बसाने के कितना व्यय किया गया था? एक करोड़ रुपए व्यय किए गए थे। बिहार में राजकुमार अजीम का कार्यकाल कितना था? वो 1702 से 1712 तक था। औरंगजेब के शासनकाल में बिहार में सरकारों प्रमंडलों की संख्या कितनी थी? वो आठ हो गई थी, एक बढ़ गई थी। किस मुगल शासन के शासनकाल में खोखरा देश छोटा नागपुर की विजय संपन्न हुई थी? तो किसने? जहांगीर के समय संपन्न हुई थी। सिख गुरु में किनका बिहार से घनिष्ठ संबंध रहा है? तो यहाँ आपको गुरु नानक का भी संबंध कहा जाता है। गुरु नानक उस समय वहाँ तक घूमे हुए थे और बाद के जो उनके जीवन में उसमें जिक्र आता है। और गुरु तेग बहादुर का भी था। गुरु तेग बहादुर के अलावा गुरु गोविंद सिंह का था। गुरु गोविंद सिंह की जन्मस्थली भी थी, पटना ही था। ठीक है। किस मुगल सम्राट के शासनकाल में बिहार पर दिल्ली का नियंत्रण स्थापित हुआ था? देखिए कहाँ चला गया, थोड़ा सा कभी कभी आगे पीछे हो जाता है, गड़बड़ हो जाता है। किस मुगल सम्राट के शासनकाल में बिहार पर दिल्ली का नियंत्रण वस्तुतः समाप्त हो गया था? तो यह फर्रुखसियर के शासनकाल पर लगभग समाप्त सा हो गया था। और मैं पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ कि बिहार पर परमानेंट नियंत्रण जो कंट्रोल था वो मुश्किल हो रहा था रखना, क्योंकि दिल्ली दूर थी और रास्ते काफ़ी दुर्गम थे और लोगों का वहाँ तक नियंत्रण डायरेक्टली स्थापित कर पाना थोड़ा मुश्किल साबित हो रहा था। ईरानी यात्री मोहम्मद सादिक किस मुगल शासक के समय बिहार आया था? तो वह जहांगीर के समय आया था। ईरानी यात्री अब्दुल लतीफ़ किस मुगल शासक के शासनकाल में बिहार आए थे? अकबर के शासनकाल में। राजा मानसिंह को बिहार प्रांत का प्रांतपति नियुक्त किया गया था। किसने नियुक्त किया था? अकबर ने नियुक्त किया था। मुगल शासक जहांगीर ने 1621 में किसे बिहार का प्रांतपति नियुक्त किया था? तो वह राजकुमार परवेज को नियुक्त किया था। राजकुमार अजीम को किसने बिहार का सूबेदार नियुक्त किया था? वो औरंगजेब ने नियुक्त किया था। पटना को अजीमाबाद नाम किसने दिया था? राजकुमार अजीम ने दिया था। वह प्रथम मुगल सम्राट जिसका राज्याभिषेक बिहार में हुआ था फर्रुखसियर था। फर्रुखसियर का पटना बिहार में किया था। किस मुगल शासक का राज्याभिषेक पटना में हुआ था? फर्रुखसियर का ही। किस मुगल शासक के काल में बिहार पर बंगाल के नवाबों का नियंत्रण स्थापित हुआ था? वो बहादुर शाह प्रथम का। मुगल प्रांत बनने के उपरांत बिहार का गवर्नर बना कौन बना? मिर्जा अजीज कोकल कोकलतास। मुगल बिहार का गवर्नर रहा है कौन रहा है? उपरोक्त सभी रहे हैं इनमें से। सुजबात खां भी रहा है, सईद खां भी रहा है, मुकर्रब खां भी रहा है।
बिहार में किस मुगल शासक का राज्याभिषेक अंग्रेजों के संरक्षण में हुआ था? किसके साथ हुआ? शाह आलम द्वितीय का पहला ये मुगल साम्राज्य जिसका संरक्षण अंग्रेजों के संरक्षण में हुआ था, जिसका राज्याभिषेक। मुगल में बिहार का व्यापार किस महाद्वीप से होता था? मुगलों का यूरोप में भी होता, अफ्रीका, एशिया से भी था। बिहार में मुगल स्थापत्य कला का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण कहाँ मिलता है? मनेर स्थित शाह दौलत का मकबरे से। बिहार के मनेर स्थित शाह दौलत का मकबरा बनवाया था, किसने बनवाया था? इब्राहिम खां काकर ने बनवाया था। बिहार के मनेर में स्थित दौलत खां, दौलत का मकबरा के संबंध में क्या सही है उपरोक्त में से? ठीक है, तो ये भी दोनों सही है। यहाँ पे इसका निर्माण लाल पत्थर से हुआ है, इसका अकबर के अधीन विकसित संश्लेषित शैली का प्रभाव इस पर देखा जाता है। पंद्रह सौ छप्पन से सत्तावन मुगल शासक अकबर ने किसकी विद्वता से के पुरस्कार में उसे मिथिला का राज्य दे दिया था? तो किसे दिया था? महेश ठाकुर को दिया था। शाहजहां के काल में बिहार का सूबेदार कौन था? शाइस्ता खां। अकबर ने बंगाल तथा बिहार को मुगल साम्राज्य में मिलाया था। किसने, कब मिलाया गया था ये? पंद्रह सौ छिहत्तर में। मुगल काल में किस वर्ष बिहार को बंगाल सूबे का अंग मान लिया गया था? कब माना गया था? सत्रह सौ तैंतीस में। बिहार में शासन करने वाला प्रथम मुगल शाहजादा था, कौन था? शाहजादा परवेज था। तो यहाँ पर हमारा मध्यकाल समाप्त होता है। अब हम यहाँ से आगे देखेंगे अंग्रेजों का आगमन होता है, यूरोपीय कंपनियों का आगमन होता है और उसके बाद वो कैसे कैसे बिहार को कंट्रोल करते हैं, कैसे कैसे बिहार पर शासन करते हैं, कौन सी संधियाँ होती, कौन से युद्ध होते हैं, कौन से शासक रहते हैं, कौन से सूबेदार रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हम देखने को अब आगे आपको देखने को मिलेगा। तो अगर वीडियो हमारी अच्छी लगी आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए। अगर आपको अच्छी नहीं लगी डिसलाइक भी करिए, वहाँ वजह ज़रूर बता दीजिएगा और दोस्तों तक पहुँचाने की कोशिश करिए जिससे कि और लोगों को भी लाभ मिल सके।